अक्सर लोग बोलते हैं कि जितनी चादर हो उतने ही पैर पसारें, और बात सही भी है, इस बात में आ, कुछ ऐसा गलत भी नहीं है। लेकिन मैं आज आपसे कहता हूं कि कभी-कभी हिम्मत दिखाकर उस चादर से पैर बाहर भी निकालिए। देखिए, जब तक आप करेज नहीं दिखाएंगे आपकी लाइफ एक्सेल नहीं होगी। आप जब तक उन्हीं boundaries के अंदर जो आपने अपने अराउंड बना ली हैं जीते रहेंगे, आपको एक्सेल करना बहुत मुश्किल है। मैं आपको ऑलरेडी एक वीडियो में बता चुका हूं कि जिस तरह की रियलिटी में हम आ, रहते हैं, हम उसी को सच मानकर उसी में जीते रहते हैं। हम कभी भी उसके बियॉन्ड जाकर कुछ नया एक्सपीरियंस करने की, कुछ नया एक्सप्लोर करने की कोशिश नहीं करते। तो आप जब तक हिम्मत दिखाकर अपने चादर से पैर बाहर निकाल कर कभी-कभी कुछ नया एक्सपीरियंस नहीं करेंगे, कुछ बेटर जो ऑलरेडी आप एक्सपीरियंस कर रहे हो या ऑलरेडी आप अफोर्ड कर सकते हो उससे बेटर ना एक्सप्लोर करोगे ना एक्सपीरियंस करोगे, तो आपकी कभी वो एक जो एल्गोरिदम सेट हो गई है वो कभी ब्रेक नहीं होगी। आप कभी भी खुद को एक वो एक्स्ट्रा पुश दे के नेक्स्ट लेवल पर ले जाने की कोशिश नहीं करोगे। जैसे मैं आपको समझाता हूँ, फॉर एग्जांपल आप आप ठेले पर जाकर चाट खाते हैं, आप आप कहीं गुमटी पर खड़े होकर चाय पी के दो समोसे खा लेते हैं, और आप अगर उसी तरह की एल्गोरिदम में सेट हैं, आपने कभी एक्सपीरियंस ही नहीं किया कि आपके शहर में जो महंगा रेस्टोरेंट है या महंगा कैफ़े है वहाँ जाकर बैठकर खाने में या चाय कॉफ़ी पीने में क्या एक्सपीरियंस होता है, तो आप अपनी कभी भी उस ऑलरेडी सेट हैबिट को, ऑलरेडी सेट एल्गोरिदम को, ऑलरेडी सेट लाइफस्टाइल को ब्रेक करके उस नेक्स्ट लेवल को अचीव करने की कोशिश नहीं करोगे। और जब तक कोशिश नहीं करोगे तब तक होगा भी ही होगा भी नहीं, और आप अपनी लाइफ उसी एक बाउंड्री के अंदर सारी लाइफ निकाल दोगे। देखिए, ह्यूमन ब्रेन को जब तक आप consciously शेक नहीं करते तब तक ह्यूमन ब्रेन अपने कंफर्ट में ही रहता है, उसी को सच मानकर उसी में ही जीता रहता है। तो कभी-कभी आपको अपने चादर को ब्रेक करके, हिम्मत दिखा के आपको वो एक नई और बेटर चीज़ एक्सपीरियंस करनी पड़ेगी। जब आप एक्सपीरियंस करोगे तभी आपका टेस्ट बदलेगा, आपको पता चलेगा कि एक्चुअली आप जो ऑलरेडी एक्सपीरियंस कर रहे हो या ऑलरेडी जिस रियलिटी में रह रहे हो उससे बेटर में क्या मज़ा है, उससे बेटर में क्या सुख है या क्या खुशी है। और जब तक वो आप करोगे नहीं हिम्मत दिखा के कॉन्शियसली, वो होगा भी नहीं। इसीलिए बहुत अच्छी बात है, जितनी चादर उतने ही पैर पसारिए, लेकिन कभी-कभी हिम्मत दिखाकर उस चादर के बाहर पैर निकालिए। आप अगर ठेलों पर खड़े होकर चाट खाकर खुश हैं और किसी गुमटी पर खड़े होकर चाय पीकर और समोसे खाकर खाकर खुश हैं, तो आपको कभी ये पता नहीं चलेगा कि उस महंगे कैफ़े और रेस्टोरेंट में बैठकर चाय पीने में, समोसे खाने में क्या मज़ा है, उसका क्या एक्सपीरियंस है। तो हिम्मत दिखाइए और हिम्मत दिखाकर घुस जाइए उस रेस्टोरेंट और कैफ़े में जिसमें आपकी जाने की इच्छा तो है, लेकिन क्योंकि आपने खुद को ये बता लिया है कि मुझे अपने चादर के बाहर पैर नहीं निकालना है, इसलिए आप उसमें कभी घुसते नहीं हैं या वहाँ जाने से डरते हैं। आप किसी वेकेशन पर जाना चाह रहे थे, लेकिन क्योंकि आपकी चादर अलाउ नहीं कर रही, इसलिए कभी आप हिम्मत ही नहीं दिखा पा रहे उस वेकेशन पर जाने की, या कोई ऐसी चीज़ें अफोर्ड करने की आप हिम्मत ही नहीं दिखा रहे, आप कोशिश ही नहीं कर रहे। और जब तक आप करोगे नहीं, आपको एक्सपीरियंस पता नहीं चलेगा, आपको टेस्ट पता नहीं चलेगा, और जब तक आपको उस चीज़ का टेस्ट पता नहीं चलेगा, आप उस चीज़ को एक्सपीरियंस नहीं कर लोगे, आपकी उन चीज़ों को लेकर चाहत नहीं बढ़ेगी, आपकी उन चीज़ों को लेकर एक जो ख्वाहिश है वो डेवलप नहीं होगी। और जब तक आपकी चाहत नहीं बनेगी, जब तक आपकी ख्वाहिश डेवलप नहीं होगी उन बेटर चीज़ों को लेकर, I am telling you, आप ना कोशिश करोगे, और क्योंकि आप कोशिश नहीं करोगे इसलिए कभी होगा भी नहीं। देखिए, एक तरीका तो है कि आप अपनी लाइफ में सेविंग करके और अपनी लाइफ को धीरे धीरे आगे बढ़ाते रहें। Very good, there is nothing wrong in it. मैं ये नहीं कह रहा कि उसमें कोई गलत है, उसमें या कोई ख़राबी है, लेकिन आपकी लाइफ को एक्सेल करने का ये तरीका नहीं है। ये तरीका है आपकी लाइफ को टाइम के साथ सेफ रखने का और gradually with time grow up करने का। लेकिन अगर आप अपने लाइफ को एक लेवल से दूसरे लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो आपको उस लेवल पर ले जाने के लिए कोशिश करनी पड़ेगी, और कोशिश आप तब तक नहीं करोगे जब तक आप उस बेटर को एक्सपीरियंस नहीं कर लोगे, खुद आप देख नहीं लोगे, समझ नहीं लोगे, फील नहीं कर लोगे कि महंगे होटलों में रुकने में क्या मज़ा है, महंगी जगह पर खाने में क्या मज़ा है, बेटर क्वालिटी के कपड़े और जूते पहनने में क्या मज़ा है, हर समय बस में धक्के ना खाकर कभी कार में बैठकर या ट्रेन में, प्लेन पर सफ़र करने में क्या मज़ा है। तब तक ना आपकी ख्वाहिश बनेगी। जब तक ना आपकी ख्वाहिश बनेगी ना आप तब तक एफर्ट करोगे, और ना जब तक एफर्ट करोगे तब तक कुछ होगा भी नहीं। देखिए, आपकी लाइफ सेविंग करके एक्सेल नहीं होती। सेविंग से आप एक सेफ लाइफ तो सिक्योर कर सकते हैं कि कैसे आप सेफली अपनी लाइफ को लीड कर सकते हैं फॉर लॉन्ग टर्म, लेकिन लाइफ को एक्सेल करने के लिए making money is more important than saving money. Saving से ज़्यादा पैसे कमाना ज़रूरी है। पैसे कमाने के लिए आपको अपने लिए बेटर और नई अपॉर्चुनिटीज़ डेवलप करनी पड़ेंगी, खोजनी पड़ेंगी, और वो आप जब तक नहीं और वो आप तब तक नहीं करोगे जब तक आपके अंदर ख्वाहिश डेवलप नहीं होगी नई और बेटर चीज़ों को एक्सपीरियंस करने की। और अगर आपको पता ही नहीं कि नई चीज़ें या बेटर चीज़ों को एक्सपीरियंस करने में क्या मज़ा है, क्या खुशी है, आपके अंदर वो चाहत डेवलप कैसे होगी? आप तो अपने पचास रुपए की चाट के ठेले पर ही खुश हैं, आप तो अपने बीस पचास रुपए की चाय और समोसे की गुमटी पर ही खुश हैं। तो फिर जब ख्वाहिश ही नहीं है उससे बेटर जगह बैठने की, उससे बेटर जगह एक्सपीरियंस करने की, जो आप कपड़े पहन रहे हैं उससे बेटर कपड़े पहनने की, जो आपने शूज़ पैर में डाल रखे हैं उससे बेटर शूज़ पहनने की, तो जब ख्वाहिश ही नहीं है, चाहत ही नहीं है, तो आप कोशिश भी क्यों करोगे? तो जब तक आप कोशिश नहीं करोगे तो होगा कैसे? तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप वो उन उन नई चीज़ों को, बेटर चीज़ों को कभी कभी समय रहते एक्सपीरियंस भी करें, फील भी करें। तो जब आपके एक्सपीरियंसेस बेटर होंगे, आप उन बेटर चीज़ों को फील करेंगे खुद, तो फिर आपको भी अंदर से आवाज़ आना शुरू होगी कि नहीं यार, अब गुमटी पर खड़े होकर चाय नहीं पीनी, कैफ़े में जाकर कॉफ़ी पियेंगे, ये ठेले पर खड़े होकर चाट नहीं खानी, रेस्टोरेंट में जाकर कुछ अच्छा स्नैक खाएंगे, क्योंकि आपने एक्सपीरियंस कर लिया है और आपको पता है कि उन बेटर चीज़ों की क्या फीलिंग है, उनमें क्या मज़ा है। तो उससे फिर आपकी दिमाग की प्रोग्रामिंग चेंज चेंज होगी। फिर जब दिमाग की प्रोग्रामिंग चेंज हो गई तो आप consciously एफर्ट डालना शुरू करोगे अपने उस एल्गोरिदम को, प्री सेट और प्री डिफाइंड एल्गोरिदम को ब्रेक करने की। और जब वो कोशिश करोगे तो आपको बेटर अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी भी, बेटर अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी पैसे कमाने की। और पैसे कमाने से लाइफ चेंज होती है, पैसे कमाने से लाइफ एक्सेल होती है, सिर्फ पैसे बचाने से नहीं। You you need to tell this to your brain. ये आपको अपने दिमाग को बहुत अच्छे से बताना पड़ेगा कि सेविंग करने से एक सेफ लाइफ लीड करना तो अश्योर होता है, लेकिन सेविंग करने से लाइफ एक्सेल नहीं होती। लाइफ एक्सेल होती है अपने लिए बेटर अर्निंग की अपॉर्चुनिटीज़ खोजने से या बनाने से, और वो आप तब तक नहीं करोगे जब तक आप अपनी उस प्री डिफाइंड लाइफस्टाइल में कंफर्टेबली रहते रहोगे। आप जब तक खुद को शेक करके, consciously करके बेटर चीज़ों को एक्सपीरियंस नहीं करोगे, उनको फील नहीं करोगे, उनको लेकर आपके अंदर ना चाहत डेवलप होगी ना ख्वाहिश डेवलप होगी, और फिर ना ही आप कभी कोशिश करोगे कि उन बेटर चीज़ों को आप अपनी लाइफ में रिटेन कर सको या उनको फ्रिक्वेंटली एक्सपीरियंस कर सको, और ना कोशिश करोगे ना कुछ होगा। लेकिन अगर जब आप कर लोगे तो आपको लगेगा कि नहीं यार, अब रेस्टोरेंट में ही बैठकर खाना है, कैफ़े में ही बैठकर कॉफ़ी पीनी है, बेटर होटल में ही स्टे करना है, इस तरीके के ही जूते पहनना है, ऐसे ही कपड़े पहनना है। तो फिर उस लाइफस्टाइल को रिटेन करने के लिए, उन बेटर एक्सपीरियंसेस को फ्रिक्वेंटली फील करने के लिए, एक्सपीरियंस करने के लिए आपके अंदर जब ख्वाहिश और चाहत डेवलप हो जाएगी तो आप कोशिश भी करोगे, एफर्ट भी डालोगे। एफर्ट डालने से, कोशिश करने से अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, लाइफ एक्सेल होगी। इसलिए I am telling you guys, कभी कभी हिम्मत दिखाइए, अपने चादर के बाहर पैर निकालिए। इनफैक्ट मैं तो बोल रहा हूँ कि अभी विद इन अ वीक आप जिस रेस्टोरेंट में जाना चाह रहे थे लेकिन हिम्मत नहीं दिखा पा रहे थे जाने की, आपके ही अपने शहर में घुस जाइए उस रेस्टोरेंट में, कर दीजिए पैसे खर्च। आप जिस वैकेशन पर जाना चाह रहे थे, करिए उसकी बुकिंग और निकल जाइए उस वैकेशन पर। ज़्यादा ओवर थिंकिंग मत करिए। आपको किसी एक तरह के जूते पहनने की ख्वाहिश थी, किसी एक तरह के कपड़े पहनने की ख्वाहिश थी, करो पैसे खर्च और पहन लो वो कपड़े, कर लो वो एक्सपीरियंस कि उन जूतों को पहनने पर कैसा फील होता है, और आप करो। I am telling you, unless you do that, unless you reprogram your brain, unless you shake yourself and break the cycle you have already set yourself into, nothing will change in your life और it will take a hell lot of time. आप सारी उम्र, सारी ज़िंदगी सिर्फ डर डर कर ही जीते रहोगे और जो आपने अपने लिए एक सेट कर ली है ऑलरेडी लाइफस्टाइल, उसी में ही आपकी सारी उम्र निकल जाएगी। अच्छा, एक तरीका मैं भी आपको बताता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल आप महीने में सपोज़ चार बार बाहर चाय या समोसा खाने निकलते हैं और आप एक बार में पचास रुपये खर्च करते हैं, राइट? तो चार बार में महीने के आपने दो सौ रुपये खर्च कर दिए। तो आप नेक्स्ट टाइम खुद को उस गुमटी पर जाकर चाय समोसे पर पैसे खर्च करने से रोकिए, उस फिफ्टी रुपीज़ को बचाइए। जब आप महीने में चार बार बाहर ना निकलकर समोसे और चाय के पैसे को बचाएंगे तो आपके पास दो सौ रुपये इकट्ठे हो जाएंगे। फिर आप एक ऐसी जगह जाकर बैठिए जहां खर्चा दो सौ रुपये आता है, लेकिन आप इसलिए नहीं जा रहे थे क्योंकि आपकी हैबिट बन गई थी पचास रुपये खर्च करने की। तो आप महीने में चार बार बाहर मत निकलिए, आप महीने में सिर्फ एक बार बाहर निकलिए, उन चारों बार के पैसे बचाकर और जाकर उस जगह बैठिए, एक्सपीरियंस करिए कि वहाँ बैठने में क्या मज़ा है, वहाँ आसपास लोग कैसे बैठते हैं, वहाँ का समोसा कैसा टेस्ट करता है, वहाँ की चाय कैसे प्रेजेंट की जाती है, कैसे सर्व की जाती है। और जब आप ऐसे बेटर को एक्सपीरियंस करेंगे, हर केस में आप किसी पाँच सौ रुपये के होटल में ठहरते हैं, फ्रिक्वेंटली मत जाइए, आप छः महीने में एक बार जाइए, आप साल भर में एक बार जाए एक बार जाइए। आप आप हर महीने बाहर जाते थे, आप वो पाँच पाँच सौ रुपये बचाइए, आप छः महीने में जाइए, आपके पास तीन हज़ार रुपये होंगे, तो आप तीन हज़ार रुपये के होटल में रुकिए। आप आप हर महीने चार जोड़ी कपड़े खरीदते हैं, आप मत खरीदिए महीने में छः जोड़ी कपड़े। आप आप दो सौ रुपये का कपड़ा छः बार खरीदते हैं एक महीने में, तो आप बारह सौ रुपये बचा लेंगे। आप नेक्स्ट टाइम जाकर वो शर्ट या पैंट खरीदिए जो बारह सौ रुपये का है और उसको पहनकर देखिए कि आपको कैसा फील होता है। बारह सौ रुपये को पैंट के पैंट को पहनने में क्या एक्सपीरियंस होता है, क्या फीलिंग आती है। और ऐसे जब आप अपने एक्सपीरियंसेस को चेंज करेंगे, जब आप एक्सपीरियंस करेंगे कि जो वो बेटर चीज़ें जिनको अफोर्ड करने में आपको डर लग रहा है या आप, आप अपने चादर छोटी होने की वजह से नहीं एक्सपीरियंस कर पा रहे हैं और दूसरे सर्कमस्टेंशियल सिचुएशंस की वजह से आप डर रहे हैं उन चीज़ों को एक्सपीरियंस करने में, आप अगर हिम्मत जुटाकर एक एक दो दो बार करेंगे तो आप देखेंगे कि कैसे आपकी पूरी दिमाग की प्रोग्रामिंग ही चेंज हो जाएगी। और जब तक इस प्रोग्रामिंग को आप खुद कॉन्शियसली शेक नहीं करोगे, कुछ नहीं बदलने वाला। I am telling you, जिस तरीके की लाइफस्टाइल और हैबिट आपने सेट कर ली है, जो एक डर के साथ अपनी लाइफ को आप जी रहे हो, उसी डर के साथ अपनी सारी लाइफ को आप जीते रहोगे, कुछ नहीं बदलेगा। अगर आपकी लाइफ को आपको बदलना है तो आप कभी कभी हिम्मत दिखाकर अपने चेयर अपने चादर के बाहर पैर निकालिए और उन चीज़ों को एक्सपीरियंस करिए जो उनसे बेटर हैं जो आप एक्सपीरियंस कर रहे हो, और आप देखिए उन चीज़ों को एक्सपीरियंस करने में क्या फीलिंग आती है। फिर आपकी उन चीज़ों को लेकर चाहत बनेगी। जब आपकी उन चीज़ों से लेकर आप बेटर चीज़ों को लेकर चाहत बनेगी तो आपसे एफर्ट भी होगी, कोशिश भी होगी, आप ज़्यादा हाथ पैर मारोगे क्योंकि आपने देख लिया है कि ये कितना बेटर है, इसकी फीलिंग कितनी बेटर है। फिर जब आपको लगेगा कि अगर मुझे ये फीलिंग रिटेन करनी है या ये एक्सपीरियंस फ्रिक्वेंटली एक्सपीरियंस करना है, तो आप कोशिश भी करोगे और कोशिश करोगे तो होगा। ये ह्यूमन लाइफ तब तक चेंज नहीं होती जब तक आप खुद कॉन्शियसली एफर्ट डालना शुरू नहीं करो, आप खुद को शेक नहीं करो, अपनी उस ऑलरेडी सेट प्रोग्रामिंग को और एल्गोरिदम को ब्रेक नहीं करोगे, और वो आपको खुद करना पड़ेगा। इस तरह धीरे धीरे कभी कभी हिम्मत जुटाकर नई और बेटर चीज़ों को एक्सप्लोर करके, उनको एक्सपीरियंस करके, और फिर आप देखिए कि कैसे आपकी लाइफ बदलती है, कैसे आप अपनी लाइफ में एक्सेल करते हो, कैसे आप जब बेटर चीज़ों की खोज में निकलते हो तो आपको बेटर चीज़ें, बेटर अपॉर्चुनिटीज़ मिलती भी हैं, और बेटर अपॉर्चुनिटीज़ आपको देती हैं better result, and those results help you to excel your life.